कुलकत्ता में महला के साथ दर्दाक होई घटना के बाद महलाओ की सुरक्षा को लेकर डिबेट शुरू कर दी है रशासन पर बड़े सवाल उठाय जा रहा है कई फिल्मी सितारों ने भी इस मामले पर अपना रियक्शन दिया है इसी भी शारुखान के कुछ पुराने वीडियो वारुल हो रहा है जिनमें उन्होंने यंग मर्दों को महलाओ को ढंक से ट्रीट करना सिखाने के बारें बात 1213 में फिल्म चन्या एक्सप्रेस का प्रमोशन शारुखान कुलकत्ता में कर रहे थे उन दिनों भी शहर में महलाओ के खिलाफ बढ़ते क्रायम को देखा जा रहा था ऐसे में मिडिया ने शारुखान से सवाल किया था कि कुलकत्ता मेलाओ के लिए सुरक्षित नहीं रहा है इस पर सूपरस्टार ने जवाब दिया था ये बहुत प्रसनल बात है आप एक शहर को चुन नहीं सकते क्योंकि ये सिस्टम पर आरोप लगाने के लिए बहुत आसा ये कि घर पर हम अपने बच्चों की परवरिश कैसे करते हैं दिकत उस सोच में है जिसमें हम अपने लड़कों को नमर अच्छा और इजददार नहीं बनाते तो मैंने ये करना शुरू कर दिया है एक्टर ने ये भी कहा था कि जब मैं अपने बेटे से लड़कियों के बा माफ नहीं करेंगे तो हमें यहां से शुरूआत करने चाहिए ये उस वक्त के बाद है जब शारुखान कुलकता शहर के अमबसेडर थे 2017 में शारुखान महिलाओ के खिलाफ हो रही हिंसा पर एक बार फिर बात की थी उस वक्त एक चैरिटी इवेंट में एक्टर से सवाल किये गए थे तब उन्होंने कहा था ये एकदम गलत है मुझे लगता है कि माँ और बाप को अपने बेटों को औरतों की इज़त करना सिखना चाहिए सब महिलाए बेटी या मा के रूप में मेरे दिल के करीब है यही वक्त है जब आपको समझ जाना चाहिए और इस बात का ध्यान देना चाहिए कि इस कराप पर उनकी सबसे जएदा इज़त होनी चाहिए वब अगवान की क्रियेशन है जो भी काम वो करती है उनकी इज़त होनी चाहिए फैमिना को 2017 में दिये इंटर्व्य में शारुक खान ने कहा था मैं आरियन यहां तक की अबराम को कहता हूँ कि एक औरत का दिल कभी मत दुखाओ अगर तुम ऐसा करोगे तो मैं तुम्हारा सिरकार दूँगा और नहीं वक्त नहीं बदला है एक लड़की तुम्हारी चड़ी बड़ी नहीं है उनकी प्रती इज़त दिखाओ विडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें